मॉर्निंग एवरीवन। तो आज का हमारा वर्ड है mens rea. आइए समझते हैं इसका मतलब। Mens rea is the Latin term which means guilty mind. It refers to the state of mind of the person committing the crime. तो mens rea एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब होता है गिल्टी माइंड, ठीक है। गिल्टी माइंड मतलब आप समझ सकते हैं कि इंटेंशन सही नहीं है, ठीक है, गलत इंटेंशन से, गलत इरादा से, ठीक है। तो ये mens rea क्या करता है ना कि जब कोई भी पर्सन किसी क्राइम को कमिट करता है तो उसके स्टेट ऑफ माइंड को बताता है कि हाँ वो बंदा क्राइम को कमिट करना चाहता था या नहीं चाहता था, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं कि ए को बी का मर्डर करना है, ठीक है। तो मर्डर करना है तो उसका पहले इंटेंशन होना चाहिए मर्डर करने का, ठीक है। मर्डर तो ऐसे भी हो सकता है ना कि बाय मिस्टेक एक्सीडेंट हो गया तो उसमें उसका डेथ हो गया, ठीक है। मर्डर ऐसे भी मतलब एक्सीडेंटली भी हो सकता है, नेग्लिजेंस से भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर mens rea का क्या रोल है कि अगर आप मर्डर करने टाइम आपका गिल्टी माइंड है, ठीक है, आपके माइंड में mens rea प्रेजेंट है, ठीक है, कि हमको मर्डर करना है, हम सोच समझ के मर्डर कर रहे हैं, प्री प्लान मर्डर है, ठीक है, तब यहाँ पर कहलाएगा कि आप mens rea था आपका माइंड, ठीक है, गिल्टी माइंड था। Criminal offence doesn't involve only an act or omission but also the accompanying mental state of the actor, ठीक है। किसी भी क्रिमिनल ऑफेंस को करने के लिए सिर्फ एक्शन ही काफ़ी नहीं होता है, ठीक है, सिर्फ उसमें एक्शन ही इन्वॉल्व नहीं होता है कि हाँ लो हम उसका मर्डर कर दिए, चाकू से कर दिए, गन से कर दिए, सिर्फ एक्शन यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं हो रहा है, यहाँ पर इंटेंशन भी इन्वॉल्व होता है, मेंटल स्टेट जो डूअर है, जो उस चीज़ को कर रहा है, उसका मेंटल स्टेट भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि वो उसको करना चाहता है या नहीं करना चाहता है, किस तरीके से कर रहा है, और वो कर रहा है वो इंटेंशनली कर रहा है, वो सब सोच समझ के कर रहा है, ठीक है, तब यहाँ पर क्या कहेंगे कि हाँ यहाँ पर mens rea प्रेजेंट है, गिल्टी माइंड प्रेजेंट है। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। For theft the required mental state is knowing that the property belongs to another and the desire to deprive the owner of it. इसमें क्या है कि चोरी करने के लिए, ठीक है, चोरी करने के लिए भी यहाँ पर हम लोगों को पता होना चाहिए ना कि ये जो प्रॉपर्टी जो हम चोरी करने जा रहे हैं, ठीक है, वो किसी और का है। ये जानते हुए भी हम एकदम सोच समझ के प्लानिंग करके, ठीक है, हम लोग चोरी कर रहे हैं, ठीक है, अ, किसी के सामान को चोरी कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी mens rea प्रेजेंट है, ठीक है। तो mens rea का बेसिकली यही मतलब होता है गिल्टी माइंड, ठीक है, गलत इरादा है, गलत इंटेंशन आप समझ सकते हैं, गलत इंटेंशन से सोच समझ के गलत इंटेंशन से कुछ भी किया हुआ काम जो कि क्राइम कहलाता हो, ठीक है, वो इसका मतलब है कि वहाँ पर mens rea प्रेजेंट है, सोच समझ के वो क्राइम को किया गया है। तो mens rea का यही मतलब होता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thanks for watching.